उस्वक्त विशाल कुछ सोचते हुए अपने डेस्क पर बैठा है और तब ही घड़ी की सुई तन की कुँच के साथ साड़े तीन का समय जाहिर करती है विशाल की निगाहें अपने आप उस इटालियन घड़ी की और मुड़ जाती हैं क्योंकि विशाल समझ चुका है कि उसके अब होटेल राज महल से जाने का वक्त आ चुका है वही अचानक से वहां माहौल में वही जानी बहचानी सी गंध हवा में फिर एक बार धीरे धीरे फैलने लगती है अभी विशाल अपने डेस्क से उठकर जाने की तयारी कर ही रहा होता है कि अचानक से डेस्क पर रखा टेलीफोन ट्रिंग ट्रिंग के साथ बजने लगता है वहीं घड़ी की सूईया जो लगातार बेचैनी से लगातार टिक टिक करती जा रही है उसे बाहर जाने का इशारा कर रही है तब ही बिना कुछ सोचे विशाल जट से टेलीफोन का क्रेडिल उठा लेता है क्योंकि वो जानता है कि अब बस कुछ ही देर में आग दोबारा से होटेल राज महल में फैल जाएगी और वापस से सब कुछ अपने आप खाख हो जाएगा लेकिन उसका जो काम है उसे तो वो हर हाल में पूरा करके ही रहेगा वहीं टेलीफोन क्रेडिल उठाते ही फोन की दूसरी तरफ से एक बूड़ी मगर घबराई हुई आवाज आती है टेलीफोन पर बात करने के दौरान ही विशाल रूम नमबर देखता है तो वो कॉल उसे रूम नमबर 5002 से आई होती है वहीं आगे कुछ कहते हुए सामने से टेलीफोन कट जाता है और उस आवाज के मालिक की जगा टेलीफोन पर गहरी खामोशी तैरने लगती है विशाल बिना कुछ सोचे जल्दी से लिफ्ट की और देखता है जो धीरे धीरे आग में जल्दी जा रही है उसके पास और कोई आप्शन नहीं होता उस वक्त इसलिए वो सीडियों के और मुड़कर जल्दी जल्दी सीडिया फानता हुआ रूम नंबर 5002 की और बढ़ने लगता है वहीं घुमावदार सीडियों पर हर तरफ आग की हलकी हलकी लप्टे उस वक्त नजर आ रही है कहीं कहीं से सीडिया अब जल्ने भी लगी है लेकिन इस वक्त विशाल के दिमाग में जैसे एक भूट सवार है इसलिए वो तेजी से भागता हुआ रूम नंबर 5002 की और बढ़ता चला जाता है अभी विशाल पाच्वे माले पर पहुँचा ही है कि उसे वहां सब कुछ पुरी तरह से जलता हुआ नजर आता है पॉरिडोर से लेकर दर्वाजे, दिवारों पर तंगी तस्वीरे वहां मौझूद सारी चका चौंद यहां तक कि वहां होटेल की सारी रौने के भी जलकर लगबग निस्ता नाबूत हो चुकी है वहां मौझूद हर एक चीज, यहां तक कि आगे उपर पहुँचने की सीड़िया तक वहां जल चुकी है सब जलकर बुरी तरह से खाख हो चुका है, राख में तबदील हो चुका है और उसके साथ ही, वहां एक साथ कई सारे लोगों की चीखने की आवाजे भी आती जा रही है जो धीरे धीरे शोर और बेचैनी में बदलती जा रही है वहीं विशाल को ये चीखे बरदास्त नहीं होती और वो अपने कान पर हाथ रख लेता है आखिर में, मजबूरी में विशाल खाली हाथ वहां से वापस लोटाता है क्योंकि वहां अब और जादा देर ठहरना, अपनी मौत को दावत देने जैसा होगा वहीं सुभा अपने घर पहुँचने पर विशाल की गर्ल्फरिंड प्रिया पहले से ही वहां उसका वीट कर रही होती है और विशाल के अपने रूम के अंदर दाखिल होते ही प्रिया उस पर लगभग तूट पड़ती है उसके गालों पर एक के बाद एक किस करने लगती है उसके होटों की और पढ़ने लगती है लेकिन विशाल अपनी गर्ल्फरिंड प्रिया से दूर हटते हुए कहता है प्लीज प्रिया, मैं बहुत ठका हुआ हूँ, मेरा मूड नहीं है वहीं विशाल की ये बाते सुनकर प्रिया नाराज होकर कहती है तुम्हारे पास मेरे लिए भी वक्त नहीं होता सारी रात मैं तुम्हारे प्यार में तुम्हारे लिए यहां इंतजार करती हूँ और तुम हर बार सिर्फ यही कहते हो आज मेरा मूड नहीं है या फिर कुछ और भाना कर देते हो हो क्या क्या है तुम्हें तभी विशाल कहता है प्रिया, you know what हमें हमेशा सिर्फ अपने बारे में ही नहीं सोचना चाहिए क्योंकि दुनिया में और लोग भी है हमें थोड़ी बहुत उनकी परवह भी कर लेनी चाहिए इस बात पर प्रिया कहती है विशाल, आखिर तुम मुझसे ऐसी बाते क्यों कर रहे हो तुम्हारा मतलब क्या मैं सेल्फिश हूँ विशाल प्रिया के और देखकर कहता है प्रिया, ये सच है कभी-कभी तुम सेल्फिश हो जाती हो और सिर्फ अपने बारे में सोचने लगती हो तब ही इसके जवाब में प्रिया कहती है मैं जानती हूँ तुम जान पूछ कर मुझे परिशान करने के लिए ये सब कह रहे हो अब बताओगे भी कि क्या हुआ है तुम्हारे साथ विशाल कुछ टेंस नजर आने लगता है और प्रिया की ओर देखते हुए कहता है प्रिया मैंने आज जो कुछ भी फेस किया होटेल राजमहल में उसकी वजह से मेरा मूट कुछ खराब है तब ही प्रिया विशाल को कुछ भी आगे बोले दिये बिना बोल पड़ती है तुम और तुम्हारे ये मनहूस होटेल राजमहल तुम्हारा ये होटेल तो जैसे मेरी सौतन बन गया है विशाल चौक कर प्रिया की ओर देखता है वहीं प्रिया घूर कर विशाल की आँखों में देख कर कहती है विशाल अब सच भी कह दो तुम्हारा मन मुझसे उप गया है है ना कोई और लड़की तुम्हें पसंद आ गई है है ना इस बात पर विशाल गुसा हो जाता है और कहता है प्रिया इनफ ये क्या बच्पना है तुम हर बार लड़की लड़की का रख लगाए रखती हो क्या तुम्हारे दिमाग में इसके अलावा कुछ और नहीं चलता तुम्हारी छोटी सी जिंदगी है तुम बस उसी में उलच कर रहे जाती हो जड़ा बाहर निकलो अपनी दुनिया से और जाकर देखो दुनिया में और क्या-क्या हो रहा है इस बात पर पलट वार करते हुए प्रिया गुस्से से कहती है अब तुम न अपने काम का गुस्सा मुझ पर निकालने लगे हो बस करो मुझे नहीं सुनना तुम्हारा कोई लेक्चर इतना कहकर प्रिया वहां से पैर पटकते हुए चुपचाप से चली जाती है तभी बंसी अचानक से फुस-फुसाता है अच्छा हुआ ये गुस्से में यहां से चली गई बहुत विशाल के सर पर चड़ा ली थी तभी बंसी की बात को काटते हुए मुरली बढ़बढाता है अबे तु कभी भी कुछ भी बोलता है प्रिया एक लौदी काल्सेंड ने इसकी इसे चोड़ कर बाच जाएगी तो फिर क्या ये प्यार तुछ से करेगा इतना सुनते ही विशाल जोर से चिलाता है तुम लोग बस भी करो अब तभी बंसी बोलता है हमने कहा कुछ बोला उसकी बात पर शेय देता हुआ मुरली बोलता है सही बोला तो रहे चुरवात तो इस चुड़ा ले की थी विशाल इरिटेट होकर कहता है चुप तुम दोनों मेंसे अब कोई भी एक शब नहीं बोलेगा इतना सुनते ही मुरली और बंसी दोनों गधे की सींग की तरह वहां से गायब हो जाते हैं और उनके जाते ही उड़े कमरे में एक शांती फैल जाती है वहीं विशाल अपने कमरे में सो जाता है और दुबारा से रात होने का बेसबरी से इंतजार करने लगता है क्योंकि पिछली रात जो कसर बाकी रह गई थी उसे आज की रात वो कैसे भी पूरा करके ही रहेगा वहीं रात 11 बचते ही विशाल सीधे रूम नंबर 5002 पर पहुंचता है विशाल जैसे ही कमरे में दाखिल होता है एक बुड़ा आदमी जिसके उम्र तकरीबन 75 के करीब होती है विशाल को वहां कमरे में आता देखकर चौक जाता है और पूछता है बेटा तुम कौन हो? मैंने तो तुम्हें पहचाना नहीं विशाल बुड़े की बात का जवाब देते हुए कहता है अंकल जी मैंने अभी अभी होटेल जोइन किया है और मैं यहां आप लोगों के बारे में पूछने आया हूँ तभी बुड़ा आदमी उम्मीद भरी नजरों से देखकर विशाल को कहता है बेटा हम लोग तो यहां अपने बेटे का इंतिजार कर रहे हैं उसने कहा था हम से कि आप लोग बस यहां थोड़ी देर रुख जाए फिर मैं आप लोगों को सीधे यहां से अपने घर लेकर जाऊंगा लेकिन बेटा वो अब तक आया नहीं हमें यहां से ले जाने के लिए यह सुनकर विशाल की आँखों में जैसे हल्की चुभनसी होने लगती है कहीं न कहीं यह बातें उसके अंतर मन को कचोटने लगती है तभी वाश्रूम से एक हल्की सी आहट महसूस होती है और उसी के साथ कुछ चूडियों के खनकने की आवाज आती है विशाल उस आहट के और मुण कर देखता है तो पाता है एक ओड़ी औरत है जो थोड़ी लंगडा कर चल रही होती है और उन्होंने अपनी आखों पर एक मोटे फ्रेम का चश्मा पहना होता है वो अचानक से कहती है बेटा क्या तुम आ गए मैं तुम्हारा ही कबसे इंतजार कर रही थी विशाल उस बुड़ी औरत के तरफ देखता है उन आखों में जैसे अपने बच्चे से मिलने की तमन्ना छलक रही है तभी वो बुड़ा आदमी बोल पड़ता है निलेश की मा ये निलेश नहीं है ये लड़का तो यहां काम करता है तभी बुड़ी औरत कहती है मुझे लगा मेरा बेटा आया है क्या करू बेटा मेरे खुटने मेना बहुत तेज दर्थ होता है सिर्फ मेरी बहु को मेरे दर्थ की दवा के बारे में पता है ओरत अपने पती की तरफ देखने लगती है और कहती है जब मेरा बेटा निलेश आएगा ना बहु के साथ ताब वो मेरे खुटने की अच्छे से मालिश कर देगी ये सब सुनकर विशाल बहुत बुरा फील करता है उसके आखे जो अब तक सिर्फ नम हो रही थी उनमें अचा आदमे और और औरत की तरफ देखकर कहता है अंकल जी मैं बात करूं से मैं उन्हें यहाँ जल्दी आने के लिए कहूंगा तब ही वो बुड़ा आदमे विशाल की तरफ देखकर कहता है नहीं नहीं बेटा उसको फोन नहीं करना अगर किसी काम में फसा होगा तो खामका पर बुड़े माबाप आज भी अपने बेटे और बहु के बारे में ऐसा सोचते हैं मौत के बाद भी इनका जमीर आज भी उसी तरह से बना हुआ है जैसा एक इनसान में जिन्दा रहते हुए भी नहीं बन पाता वहीं ये सब सोचते हुए विशाल वहां से चला गया और सीधे अपने रिसेप्शन डेस्क पर पहुँच गया उस वक्त उसके दिमाग में बस एक ही सवाल चल रहा है एक क्या नाम है इनका और क्या इनके बारे में कुछ पता चल सकता है क्या इसलिए वो रेजिस्टर खोल के देखने लगा कि इन पूरे दमपत्ती का कोई इन्फरमेशन महा मिल जाए ढूंते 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 उसकी नजर रेजिस्टर के एक पन्ने पर आकर ठहर जाती है रूम नंबर 5002 नेम मिस्टर अशोक पासवान और मिसस काईतरी पासवान ओ तो इनका ये नाम है विशाल नाम और इन्फो पढ़ते हुए खुद से ही बढ़ बढ़ाता ह और आगे इनके वोटर कार्ड और बाकी के चीजों को वहाँ डेस्क में चेक करता है जहां उसे कुछ भी नहीं मिलता लेकिन इन दोनों दमपत्ती के अलावा उस रेजिस्टर में और कोई नाम नहीं होता और नहीं डेस्क में ही कोई अलग से इन्फोर्मेशन उसे हासिल और तो और इनके बेटे के बारे में भी विशाल को कुछ मालूम नहीं चल पाता विशाल को सिर्फ ये पता है कि इनके बेटे का नाम निलेश है और सरनेम पासवान है विशाल इस मामले के बारे में काफी गहराई से सोचने लगता है और एक कमरे के पास से होकर गुजर ही रहा होता है ये एक हाथ विशाल को सीधे एक अंधेरे से भरी जगह में अपनी और खींच लेता है जिससे विशाल हैरान होकर थोड़ा डर जाता है और अंधेरे में उन हाथों की तरफ देखने लगता है जिसने उसे अपना निशाना बनाया है ये कोई और नहीं बलकि मल्ली का शिखाव जो लगातार उसके गालों को प्यार से चूमने लगती है और विशाल को उसे प्यार करने को कहती है विशाल I need your love और इतना कहकर मल्ली का विशाल के नेक पर किस करने लगती है विशाल को थोड़ा ओड फील होता है जिस वजह से वो खुद को मल्ली का से दूर करते हुए कहत है प्लीज मैम आप ये क्या कर रही है मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ ना मेरी गर्ल्फ्रेंड है प्रिया इस बात पर विशाल के बालों पर हाथ फेरते हुए मल्ली का स्माइल करते हुए कहती है विशाल जितना प्यार तुम्हें मुझ से मिलेगा उतना प्यार प्रिया तो क्या इस दुनिया में कोई भी लड़की नहीं दे सकती इस पर विशाल कहता है लेकिन मुझे किसी और का प्यार चाहिए भी नहीं मैडम मैं अपनी प्रिया को पाकर बेहत खुश हो ये सुनकर मल्ली का कहती है ये बात है चलो ठीक है तुम्हारी महबद तुम्ह मुबारक हो इतना कहकर मल्ली का विशाल को पैसे थमाने लगती है ये लो ये पैसे रख लो विशाल चौक कर उन पैसों की तरफ देखता है जो काफी ज्यादा है विशाल कहता है पैसे लेकिन किस लिए मल्ली का कहती है ये पैसे तुम्हें आने वाले समय में काम आने वाले ये सुनकर विशाल मलिका से वो पैसे ले लेता है और फिर साड़े तीन बचते ही विशाल वापस से अपने घर पहुँच जाता है और उस बूडे दंपत्ती के बारे में सोचने लगता है वहीं अगली सुभा एक बड़ी सी कार आकर सीधे जैपूर के फायर ब्रिगेड के आफिस के सामने रुकती है और उस कार में से एक सून बूड पहना हुआ आदमी बाहर निकलता है जिसने काले रंग का महंगा चश्मा लगा रखा है और गर्दन पर एक टाई लटक रही है औ वह सीधे फायर ब्रिगेड के आफिस में दाखिल होता है और बिना वक्त गवाए वहां के में आफिसर से कहता है यतना सुनते ही फायर ब्रिगेड आफिसर सीधे होकर बैठ जाता है और विशाल को चेयर पर बैठने को बोलता है जी सर मैं ही स्टेशन आफिसर हूँ जी बो असल मैं Central Government का Audit Officer हूँ और यहां आपके सारे डॉकुमेंट्स को देखने के लिए आया हूँ विशाल आगे पूछता है आपके यहां जैपुर में होटेल राजमहल में आग लगी थी ना जिसमें काफी लोगों की जान चली गई थी ये सुनकर ऑफिसर जवाब देता है जी सर ये सर मुझे अच्छे से याद है ये 2016 की बात है हाथसे में काफी लोगों की मौत हो गई थी लेकिन इस हाथसे को तो साथ साल गुजर गए है अभी ये केस से आपको क्या लेना देना है ये सुनकर विशाल जवाब देता है हाँ दरसल पिछले एक महीने से हमारे आफिस में काफी सारी कंप्लेंट्स आ रही है जिसमें से कई लोगों को अब तक उनका कंपंसेशन अमाउंट आज तक नहीं मिला है इसलिए मुझे उस हाथसे से जुड़ी लोगों की फाइल्स की डीटेल्स चाहिए कि कौन-कौन उस हाथसे में मारा गया था और किस-किस को का वो स्टेशन आफिसर 2016 की फाइल लेने चला जाता है वहीं थोड़ी दिर बाद विशाल चाय पीते हुए उस 2016 की फाइल जिसमें होटेल राज महल हाथसे में मौत हुए लोगों की टीटेल्स मौझूद है उसको पढ़ता हुआ आखिर में एक नाम पराकत पहर जाता है क् की पूरी फाइल में सिर्फ एक ही इंसान होता है जिसका नाम पासवान सरनेम के साथ होता है निलेश पासवान तो अब क्या होगा आगे कहानी में कैसे विशाल मिला पाएगा उस बूढ़े दमपत्ती को उनके बेटे से